मतलब ये VFX बनाए इन्होंने। इससे अच्छे VFX तो ये लौंडा बना लेता है, इसी को काम दे देते हैं। वैसे तो बॉलीवुड से कुछ ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी भी नहीं, लेकिन adipurush मूवी का ट्रेलर देखने के बाद, यानी कि उसके अंदर जो VFX यूज़ किए गए हैं उन्हें देखने के बाद तो यही लग रहा है कि बॉलीवुड से एक्सपेक्टेशन करना बिल्कुल ही बेकार है। ऐसे ऐसे VFX यूज़ किए गए हैं, जगह जगह पे चील कौवों और गिद्धों को उड़ाया गया है। देखिए रावण जिसके ऊपर बैठ करके जा रहा है, ऐसे लग रहा है जैसे किसी दसवीं क्लास के बच्चे ने कोई ड्राइंग बनाई है और उसके ऊपर बिठा करके भेज रहे हैं। देखने पे तो यही पता चलता है कि जो prabhas sir है वो राम जी का कैरेक्टर निभा रहे हैं और जो कृति सैनन है वो सीता जी का कैरेक्टर निभा रही हैं, सैफ अली खान है वो रावण का कैरेक्टर निभा रहे हैं। एक मिनट रुकना आप और याद करना कि एक मूवी के अंदर जो रणवीर सिंह था उसने एक रोल निभाया था, अलाउद्दीन खिलजी था शायद, हाँ अलाउद्दीन खिलजी का वो रोल उसने काफ़ी ही ज़्यादा अच्छा निभाया था। तो मेरे हिसाब से अगर रावण के कैरेक्टर में रणवीर सिंह को दिखाते तो शायद बात कुछ और ही होती। और जो हनुमान जी की भूमिका में है उनका भी मुझे पता नहीं है। भाई साहब इतने बुरे बुरे VFX बनाए हैं, लग ही नहीं रहा कि कोई महंगा VFX का काम है, ऐसे लग रहा है कुछ कार्टून कार्टून से चल रहे हैं। और अगर आप लोगों को यकीन नहीं आ रहा तो आप जाकर के comment सेक्शन में देख लेना, ट्रेलर के अंदर लोगों ने मतलब क्या क्या बातें बोली है। कि सब बाहुबली मूवी देखी है कभी, वो मतलब बाहुबली तो अरबों खरबों गुना ज़्यादा अच्छे उसके VFX थे, और इस वाली के अंदर तो इन्होंने ऐसे VFX बनाए हैं कि कार्टून नेटवर्क जो है वो इससे लाख गुना बेहतर अपने कार्टून दिखाता है। अब कुछ लोग बोलेंगे कि तूने कौन से पैसे दिए हैं, तेरे काहे को इतनी मिर्ची लग रही है। भाई साहब मिर्ची नहीं लग रही है, मूवी जब वो बना रहे हैं रामायण के ऊपर तो कम से कम हम भी तो कुछ एक्सपेक्टेशन रखते हैं ना। बात तो ये लोग हमारे वेद पुराणों को जो है माइथोलॉजी बोल देते हैं, मनगढ़ंत कहानियां बोल देते हैं, और हो सकता है कि इस मूवी के अंदर भी जो है एंड में या स्टार्टिंग में ये बोल दे कि ये तो हमने माइथोलॉजी के ऊपर बेस्ड बनाई है, तो इनसे तो वैसी कोई उम्मीद मुझे है भी नहीं। ट्रेलर के अंदर जो VFX इफेक्ट है ना वो चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं भाई साहब हाँ हम नकली इफेक्ट है, ऐसे लग रहा है जैसे कुछ कार्टून का देख रहे हैं। और रावण के सरों की एडिटिंग कैसे की गई है, इससे अच्छी एडिटिंग तो मैं कर देती, मुझे काम दे देते हैं। और prabhas sir हम तो आपसे ये कह रहे हैं कि आप कहाँ इन बॉलीवुड वालों के चक्कर में फंस रहे हो, या आपका भी करियर ले डूबेंगे। आप भूल गए क्या लिगर मूवी कैसे विजय देवरकोंडा के करियर को ले डूबी, उसी तरह से ये आपको भी ले डूबेंगे। कि सबसे ज़्यादा बेस्ट जो रामायण बनी है या किसी ने रामायण सबसे अच्छी दिखाई है तो वो है रामानंद सागर की रामायण। जी हाँ, वही पुरानी वाली रामायण जो बात करें इतने अच्छे से दिखाया है। अगर मतलब इन्हें बॉलीवुड वालों को कुछ बनाना नहीं आता तो कम से कम इनसे सीखो, इन्होंने इतनी अच्छी रामायण दिखाई है। एक और बनी थी कार्टून वाली रामायण, वो भी बहुत प्यारी थी। ट्रेलर के ऊपर इतने ज़्यादा व्यू देखने के बाद तो यही लग रहा है ना कि मूवी वालों का जो बजट था वो मूवी से ज़्यादा उन्होंने ट्रेलर के ऊपर ही पैसे लगा दिए कि ट्रेलर ही फेमस हो जाए, बस वही बहुत है। मूवी का तो वैसे भी हमें पता है कि हमने इतनी बेकार VFX use किए हैं कि लोग देखने आएंगे ही नहीं। वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों को ट्रेलर कैसा लगा comment करके जरूर बताना। मिलेंगे बहुत जल्दी एक और नई वीडियो के अंदर, तब तक आप ऐसे स्वस्थ रहो, मस्त रहो, हंसते रहो। राम राम जी।